इस वीडियो के अज़ार में उन्बॉक्सिंग करने वाले हैं सिक्स्टी परसंड एन का एक वायरलेस ब्लूटूथ आरजीबी मेकैनिकल कीबोर्ड जी हाँ यह वाला जो कीबोर्ड ने मुझे बैंगूट की तरफ से आया अगर आपको इंट्रिस्ट है तो लिंक दे दूगा नीचे आप जाके पर्चेस कर सकते हैं सबसे पहले बता है तो कस्टम चार्जर के बारे में तो मुझे इस पर कोई कस्टम नहीं लगा ऐसे कोई छोटे मोटे प्रड़ेक्स आते ना तो ज्यादातर मुझे कस्टम नहीं लगता है अगर आपको लगा तो लगा नहीं लगा तो लगा पर्चेस करना अगर आपको इसकी फीचेस पसंद आ रहे Forester कर थे देने वाला हो, तो box आप देखेंगे, आपको कुछ इस तरह की का मिलता है, सामने की तरफ लिखा है 60% and mechanical keyboard, अब 60% क्या है कि आपको बता रहे तो कि एक full size जो keyboard आता है, वो उसके अंदर आप लोग को 104 keys मिलती है, तो इसके अंदर आप आपको 60% जो बताएगा, तो यह काफी छोटा सा, compact सा है, पीछे की तरफ यहाँ पे आप लोग कुछ remaining और चीज़ देखेंगे, तो आपको लिखी कि यह 500 image के आपको इसके बैटरी मिलती है, जो अच्छी बात है keyboard के लिए, और साथ में आपको पुछ के नजी M3 का जो प्रोसेसर भी देखने को मिल जाता है, यहाँ पे color की बात करे तो मेरे पास जो color आप देखेंगे, वो blue color का है, मैंने इसको blue color में मंगा था और switch आप देखेंगे, blue switch है, आपको यहाँ पे 5 color मिलते है, black, blue, pink, white, yellow, और आपको यहाँ पे different, different color की switches पी स्केने जो देखने को मिल जाती है, जो उनकी website पर जाएंगे तो आपको पता चल जाएंगा, blue switch है, brown switch है, और red switch है, तो अपनी यह half kg का है, आपको मैं इसको बाहर निकल के बता रहे है, तो बहुत तक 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 आवाज आ रही है, इसके ने कसम से है, और यह है कुछ इस तरी के काफी छोटा सा है, यहाँ पर अगर मैं इसको full size keyboard से compare करूँ तो आप देखेंगे, यहाँ पर अगर मैं इसको यहाँ पर आप देखेंगे, इसका case है, आपको अलगला color में मिलते हैं, आप चाहे तो change कर सकते हैं, इसको change करके दुसरा भी चाहे तो आप यहाँ पर modify भी कर सकते हैं, दूसरे colors का अगर आपको लगाना है, पीछी की तरह आप देखेंगे, यहाँ पर आपको rubber मिलते, इसके stand है, और स आप चीज़ें मिलते हैं, आपको यहाँ पर USB cable मिलता है, इसके जरीए आप लोग इसको charge कर सकते हैं, या फिर आपको wired तरीके से अपने laptop PC पर connect कर सकते हैं, एक Bluetooth receiver, अगर आपके laptop या desktop में नहीं है, तो आप इसके जरीए इसको अपने desktop laptop में लगा कर सकते हैं, और यह key picker, अ तो keyboard को on कर देता हैं, सबसे पहले मैं आपको यह कौन चीज़ बता रहे तो कि यह keyboard करने जो आपको keys मिलती है, यह PBT keys है, और इसकी जो life है, वह बहुत अच्छी 60 million clicks कि जो life है, जो मेरे साब से बहुत ही देर तक आपको इस्तिमाल करने का मौका मिलेगा इसको, और यहाँ प थोड़ी सी और light को इस तरीके से रख देता हूँ, उसके बाद आपको FN दबाना है, और अगर आप फिर से यहाँ पर RGB दबाना है, तो यह off हो जाता है, यह lightning को toggle करने के लिए आपको बता रहा हूँ, और यहाँ पर यह आप देखेंगे, इस से आप जो brightness को toggle कर सकते हैं, कि यहाँ पर इसको अगर आपको speed को toggle करना है, तो आप इस वाले button से speed को toggle कर सकते हैं, किस तरीकी की light को आपको इतने ज्यादा flow चाहिए, आप यहाँ पर toggle कर सकते हैं, अगर अगर आपको Bluetooth को on करना है, तो आपको FN की दबाना है, और B बटन को दबाना है, इस तरीकी से आप Bluetooth जो वो on हो चुका है, और फिर आप अपने mobile के इंदर इसको लगा सकते है, connect करके, या अगर आपके laptop और desktop में चाहिए, तो आप connect करके wirelessly भी use कर सकते हैं, या फिर जो receiver दिया है, इस तरीके का आप चाहिए, तो यह भी लगा कि अपने laptop desktop में वागरा भी use कर सकते हैं, तो य Bluetooth में जाना है, और उसके बाद आप देखेंगे, search करेंगे, तो नीची की तरफ NKB आया है, उसके बाद ये search करेगा, उसको connect कर देगा, और finally जब ये connect हो जाएगा, तो इसका application में आपको जाना है, और उसकी हिसाब से आप इसकी colors वगरा असानी से जो वो change कर सकते हैं, customize कर स जो yellow चाहिए, तो ये देखेंगे, आप yellow हो गया है, और green, blue, आपको अलग-अलग 9, अलग-अलग colors मिलते हैं, और बहुत सारे colors मिलते हैं, आप देखेंगे, इस तरही की colors मिलते हैं, ये static वाले section में हूँ, तो आपको यहाँ पर बहुत सारे चीज़े हैं, वो toggle करने का option मिलता है, और अगर आप चाहें, तो custom भी अपने हसाब से keyboard को, colors को customize भी कर सकते हैं, ये भी बहुत ही अच्छा आपको feature देखने को मिल जाता है, तो ये हैं दोस्तो, N Pro Keyboard मेरे साब से काफी अच्छा है, बहुत सारे features आपको देता है, modified भी कर सकते हैं, आप Bluetooth के जरी colors वगर और यहां पर arrow keys देखने को मिल जाते हैं, और FN keys से आपको काफी सारी चीज़े को toggle करना पड़ता है, तो ये तोना सा headache होगा, लेकिन अगर आप करते रहेंगे, तो आप यहां पर used to हो जाएगे, तो ये कुछ इस तरीकी का keyboard आपको देखने को मिल जाता है, तो मेरे साब से किलाल के लिए मैं इसको यूस करूँगा और देखते कि आने वाले समय में यह कैसा चलता है, तो अगर आप कोई वीडियो पसंदा तो अब जरूस इस वीडियो को लाइक करिए, मैं ऐसे ही फ्यूचर में आप लोग के लिए यूस लाता हूँगा, और आप लोग को ऐसे ही अब डिरेट काता हूँगा, मिलते हैं अपसे अगले वीडियो में एक नए वीडियो को साथ, तिल देने वे ग्रेट देए, और आल्वेस कीप स्माइलिग!